नमस्कार साथियों, यदि आप भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ साथियों, बताना चाहेंगे यदि आपने B.Ed क्वालिफाई किया हुआ है, CTET क्वालिफाई है, स्नातक या फिर आपने पोस्ट Graduation Graduation किया हुआ है, मास्टर डिग्री है, बैचलर डिग्री है, तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी एक गुड न्यूज है। नोटिफिकेशन रिलीज हो चुकी है जो कि tgt और pgt शिक्षक भर्तियों के लिए है। जी हाँ साथियों, कौन कौन से अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, आखिरकार एज लिमिट क्या है, क्या प्रोसेस है, सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, पूरी जानकारी विस्तार से देंगे। यदि आप चैनल से भी नहीं जुड़े हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियोज आप तक पहुंचती रहे। साथियों देख सकते हैं TGT English, TGT mathematics, TGT science है, tgt सोशल साइंस है, tgt मराठी है, tgt गुजराती है, tgt फिजिकल एजुकेशन है, मेल फीमेल है दोनों है, tgt म्यूजिक है, tgt आर्ट है, tgt कंप्यूटर साइंस है, लाइब्रेरियन है, tgt हिंदी है। अब यदि pgt की बात करें तो pgt में इंग्लिश है, pgt में हिंदी है, pgt फिजिक्स है, pgt केमिस्ट्री है, pgt बायोलॉजी है, pgt मैथमेटिक्स है, pgt इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटर साइंस में है, pgt इकोनॉमिक्स है, pgt हिस्ट्री है, pgt ज्योग्राफी है, pgt कॉमर्स है। साथियों देख सकते हैं ये तो ट्रेन ग्रेज ट्रेन ग्रेजुएट टीचर्स के लिए है, ये पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए वैकेंसी निकली है और बहुत ही अच्छी संख्या में ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ये जॉब है साथियों। जी हाँ, संविदा के आधार पर ये वैकेंसी है और बताना चाहेंगे सभी कैंडिडेट्स पूरे देश भर से आवेदन कर सकते हैं या नहीं कर सकते, पूरी जानकारी आपको विस्तार से देंगे। बताना चाहेंगे साथियों, देख सकते हैं आप इसमें लिखा हुआ है candidate must ascertain their eligibility for the post mentioned above before filling up the form, यानी आपको फॉर्म फिल करना है जो कि गूगल लिंक से दिया गया है। पूरी जानकारी विस्तार से आपको देंगे कि आखिरकार ये वैकेंसी कहां से निकली है। तो मैं बताना चाहूँगा साथियों आपको, ये जो वैकेंसी निकली है साथियों, ये Navodaya vidyalaya samiti रीजनल ऑफिस से वैकेंसी निकली है, जो कि आप क्लियरली देख सकते हैं। Navodaya vidyalaya samiti रीजनल ऑफिस पुणे से वैकेंसी निकली है, जो कि नोटिफिकेशन एक स्लैश दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए है। Online application are invited for, यानी कि ऑनलाइन आपको एप्लीकेशन करने हैं। इसमें लिखा हुआ है engagement of teachers on contract basis in J J N V S of Pune region for the academic year 2024-25 के लिए है। और for for detail notification visit our website, जो कि आपको नवोदय विद्यालय के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, जो कि ये है Navodaya dot G O V dot in. इस वाली ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको विजिट करना है। वहाँ पर आपको इस वाले सेक्शन में जाना है, होम सेक्शन में पुणे के में, तो वहाँ पर आपको ये वैकेंसी की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं। 2 अप्रैल 2024 रात को 8 बजे से ये शुरू हुए हैं फॉर्म फिल होने, और 8 अप्रैल 2024 यानी कि सुबह 8 बजे तक ये फॉर्म ओपन रहेंगे। कुल 4 दिन के लिए ये फॉर्म ओपन है। इच्छुक एवं योग्य अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। देख सकते हैं अच्छी संख्या में और अच्छी बहुत ही बढ़िया ये वैकेंसी है। इसमें एक बार हम आपको पूरी पूरी जानकारी, जो मेन जानकारी है उसे कवर करने की कोशिश करते हैं। One can apply for one can apply for one post subject for one link with one email ID only, यानी कि यदि आप एक पोस्ट के लिए आवेदन करते हैं तो एक मेल आईडी से आपको एक सब्जेक्ट चुनना होगा, तभी आप आवेदन कर सकते हैं। यदि आप दो के लिए करते हैं तो आपको दो मेल आईडी चाहिएंगी और दूसरा भी सब्जेक्ट आपको चुनना होगा। A copy of the filled application form will be sent to the candidates mail, यानी कि साथियों आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको कैंडिडेट्स को मेल के थ्रू भी भेजना होगा। और उसके बाद में देख सकते हैं personal interaction on physical mode only on not online, यानी कि जो आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा वहाँ पर पहुँचने के बाद में तो आपको फिजिकल वहाँ पर पहुँचना होगा, आपको ऑनलाइन कुछ नहीं करना होगा, वहाँ पर आपको जाना होगा। देख सकते हैं candidate shall bring self attested photocopies of both sides, यानी कि दोनों साइड से आपको अपने जितने भी सर्टिफिकेट्स है, जितने भी डिग्री डिप्लोमा है, उन सभी की फोटोकॉपीज सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए और ले जाना है साथ में, या फिर आपको वहाँ वेरिफिकेशन के दौरान और ओरिजिनल भी आपको लेके जाने हैं। इसमें लिखा हुआ है ग्यारहवें पॉइंट में candidate are directed to visit the website of N V S R O on Pune on a regular basis for updates, यानी कि रेगुलर बेसिस पाने के लिए आपको वेबसाइट पर विजिट करना करते रहना होगा। और आप देख सकते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या इसमें रखी गई है, जो कि स्कीम ऑफ एंगेजमेंट में है। इसमें दिया हुआ है पीजीटीज़ के लिए, तो पीजीटीज़ के लिए आप सभी जानते हैं मास्टर डिग्री होनी चाहिए पचास प्रतिशत अंकों के साथ में, B.Ed डिग्री कंपलसरी इसमें मांगी गई है। Teaching Hindi and English medium में आपको पढ़ाना होगा। और एन सी ई आर टी से यदि आपने कोई भी कोर्स किया है तो एफिलिएटेड होना, यानी कि मान्यता प्राप्त होना चाहिए एन सी ई आर टी से। उसी तरीके से पीजीटी कंप्यूटर साइंस में भी यही मांगा गया है, लेकिन इसमें आपको साथियों इसमें मतलब कि एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है जो कि पीजीटी में है, जो इसमें कंप्यूटर साइंस के लिए है। अब यदि हम टीचिंग tgt की बात करें तो tgt में teaching experience in similar capacity in a इस रिकॉग्नाइज स्कूल, यानी कि मान्यता प्राप्त स्कूल से आपके पास में एक्सपीरियंस होना चाहिए, इसमें ये लिखा हुआ है। लेकिन इसमें लिखा हुआ है four year integrated degree course होना चाहिए, यदि वो नहीं है तो तीन साल का डिग्री कोर्स होना चाहिए, लेकिन इसमें चार साल का इंटीग्रेटेड कोर्स दिया हुआ है जिसमें पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए। और साथ में इसमें देख और भी जानकारी इसमें होगी वो भी मैं बता देता हूँ आपको। इसमें साथियों CTET क्वालिफिकेशन भी मांगी गई है, regular appointment are exempted from having CTET qualification इसमें मांगी गई है। B.Ed की डिग्री भी इसमें मांगी गई है जो कि not required दी गई है। इसमें देख सकते हैं candidates who understand integrated degree course of regional college, साथ ही यानी कि इस वाले पोस्ट के लिए B.Ed डिग्री ज़रूरी नहीं है, लेकिन कई पोस्ट है जिसके लिए B.Ed डिग्री अनिवार्य है। तो इसमें देख लेते हैं हम TGT Hindi, TGT English, TGT maths, तो इसमें tgt साइंस है, और tgt सोशल स्टडीज़ है, tgt लैंग्वेज कोर्स है, tgt कंप्यूटर साइंस है, इसमें एक्सपीरियंस है। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में देख सकते हैं आर्ट teacher के लिए BEd degree, working knowledge of English Hindi ये मांगा गया है। इसमें B.Ed डिग्री आपकी होनी चाहिए। साथ में यदि आपके पास में ये फाइन क्राफ्ट में बी बी एफ ए नहीं है तो फिजिकल एजुकेशन की भी आप चेकआउट कर सकते हैं। लाइब्रेरियन, म्यूजिक teacher, यानी कि कंपलसरी है। अगर आपने B.Ed नहीं की है तो आप आवेदन करने के इच्छुक नहीं होंगे, लेकिन यदि आपके पास में पूरी क्वालिफिकेशन है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट की यदि हम बात करें तो एज लिमिट देख सकते हैं, upper age limit for all categories of teachers of 50 years on first July, यानी कि साथियों 50 साल इसमें आपकी 50 साल तक आप आवेदन कर सकते हैं। 50 साल से ऊपर की अगर आपकी एज है तो आप आवेदन नहीं कर सकते। और इसमें मैक्सिमम एज लिमिट जो कि government teachers maximum age limit उनके लिए पैंसठ साल रखी गई है, जो कि साथियों शायद रिटायर वालों के लिए ये दिया हुआ है, लेकिन अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत ही बढ़िया है। सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसमें कोई भी ये मतलब कि रेस्ट्रिक्शन नहीं दिया हुआ है कि कौन से राज्य से आवेदन करे कौन से से नहीं, लेकिन क्वालिफिकेशन यदि आपके पास में है तो आप आवेदन कर सकते हैं। और बाकी की जानकारी आपको एडवर्टीजमेंट में खुद पता करनी होगी, आपको डाउनलोड करनी होगी। और मैं आपको वेबसाइट बता चुका हूं पहले ही, इस वाली वेबसाइट पर आपको जाना होगा और वहीं से आपको पूरी जानकारी का पता लगेगा। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियोज आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।